रविवार 9 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत बहत्तर मंत्रियों ने शपथ ग्रहण की है। इस बार की मोदी सरकार में कुल इकहत्तर मंत्री है, जिनमें 60 भाजपा के हैं और 11 अन्य दलों के सदस्य शामिल हैं। हालाँकि NCP कैबिनेट मंत्री पद की मांग को लेकर सरकार में शामिल नहीं हुई है। मोदी 3.0 सरकार का गठन अपने आप में एक ऐतिहासिक है, क्योंकि यह नरेंद्र मोदी का लगातार तीसरा कार्यकाल है। यह उनकी अब तक की सबसे बड़ी मंत्रिपरिषद है। 2014 में 45 और 2019 में सत्तावन मंत्रियों ने शपथ ली थी, जबकि इस बार 30 कैबिनेट मंत्री हैं। 2019 में 24 और 2014 में 23 कैबिनेट मंत्रियों ने शपथ ली थी। इस बार कैबिनेट मंत्रियों की संख्या में 25 प्रतिशत का इजाफा हुआ है। गठबंधन को ध्यान में रखते हुए पाँच कैबिनेट पद गठबंधन दलों को दिए गए हैं। इनमें तेलुगु देशम के के राम मोहन नायडू, जेडीयू के ललन सिंह, हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के जीतन राम मांझी, जेडीएस के एचडी कुमार स्वामी और एलजेपी के चिराग पासवान शामिल हैं। उत्तर प्रदेश से सबसे ज्यादा 11 मंत्री है। पिछले साल के मुकाबले इस बार कैबिनेट से 36 मंत्रियों को जगह नहीं मिली। इस बार कैबिनेट में सात महिलाएँ शामिल हैं, जबकि पहले term में आठ और दूसरे term में छह महिलाएँ थी। सबसे युवा टीडीपी के राम मोहन नायडू और सबसे बुजुर्ग नवासी साल के जीतन राम मांझी को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। इसके अलावा कैबिनेट में शुरू से भाजपा में रहे इकतालीस लोगों को मंत्री बनाया गया। कांग्रेस या अन्य पार्टियों से भाजपा में आए तेरह लोगों को भी मंत्रिमंडल में जगह मिली है। चार ब्यूरोक्रेट्स भी मंत्री बने हैं और सात राजनीतिक परिवार से आने वाले लोगों को भी मंत्रिमंडल में स्थान मिला है। इस नई मंत्रिपरिषद से यह स्पष्ट है कि मोदी सरकार ने विभिन्न राज्यों और जातियों के प्रतिनिधित्व को ध्यान में रखते हुए संतुलन बनाए रखा है। अब देखना यह होगा कि यह नई सरकार किस तरह से अपने वादे को पूरा करती है और देश को आगे ले जाती है।